नमस्कार, Haryana News देख रहे हैं आप और मैं हूं आपके साथ हितेंद्र। आज हम एक ऐसे संगठन के बारे में बात करने वाले हैं जिससे करीब 11 करोड़ लोग जुड़े हुए हैं और इस संगठन का नाम है सैल्यूट तिरंगा संगठन। तिरंगे के लिए, तिरंगे को क्यों बनाया गया, क्या तिरंगे का मतलब है, ताकि देशवासी इस बारे में जान सकें, 140 करोड़ देशवासी इस बारे में पूरी तरह से जान सके, जागरूक हो सकें, इसी के लिए ये संगठन काम कर रहा है। इसी संगठन के बारे में ज़्यादा बातचीत करेंगे। हमारे साथ खास मेहमान मौजूद हैं नवीन कुमार जी, सैल्यूट तिरंगा संगठन के युवा मोर्चा के राष्ट्रीय अध्यक्ष हैं। नवीन कुमार जी, आपका स्वागत है Haryana News पर।
आपका बहुत बहुत धन्यवाद हितेंद्र जी। Haryana News ने हमें यहाँ मौका दिया। सैल्यूट तिरंगा संगठन हमारा एक राष्ट्रवादी संगठन है।
जी।
जो संगठन सन 2018 में रजिस्टर्ड हुआ। इस संगठन का जो मेन मोटिव है, वो मेन मोटिव ये है कि 140 करोड़ देशवासी कैसे एक दूसरे के साथ एक दूसरे की देश भावना को छोड़कर देश को आगे बढ़ाने की भावना को लाएं, ये हमारे संगठन का मेन मोटिव है।
हम्म। जी, और आपने बताया कि सैल्यूट तिरंगा संगठन पूरी तरह से गैर राजनीतिक संगठन है। आजकल राजनीति में हम लोग ये देख पा रहे हैं कि अभी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की तरफ से हर घर तिरंगा अभियान चलाया गया कि घर घर तिरंगा लगाया जाए, इस तरह की जो इस तरह के जो स्टेप उठाए जा रहे हैं सरकार की तरफ से, आपको क्या लग रहा है जो आपका संगठन है वो गैर राजनीतिक संगठन पूरी तरह से वो भी यही काम कर रहा है, सरकार भी उसी दिशा में काम कर रही है, तो आपको क्या लग रहा है कि क्यों इसकी ज़रूरत आन पड़ी, क्यों ये संगठन बनाया गया?
देखिए, ये संगठन इसलिए बनाया गया क्योंकि हम लोग सभी लोग, भारत के 140 करोड़ लोग जिस तरीके से जाति और धर्म में बंटकर एक दूसरे का नुकसान पहुंचा रहे हैं, वो चीज़ भारत के लिए विश्व स्तर पर कहीं ना कहीं गलत है।
हम्म।
इसलिए इस संगठन के अंदर, जैसा कि आप देख रहे हैं कि आज इजराइल इतना छोटा देश है, लेकिन इजराइल का हर एक व्यक्ति राष्ट्रवाद से जुड़ा हुआ है, राष्ट्रवाद की भावना को रखता है। इसलिए आज इजराइल को कोई भी देश किसी भी ताकत से आज इजराइल को नहीं हरा सकता, क्योंकि हमारा भारत देश एक सेकुलर देश है जिसमें सभी संप्रदाय, सभी जात के लोग हैं।
हम्म।
इस देश पे जितना हक आज मेरा है उतना ही हक आपका है। तो इसी मोटिव को लेके हम लोग आगे बढ़े हैं और इस मोटिव के साथ हम ये चाहते हैं कि 140 करोड़ लोग एक तिरंगे, जो हमारा तिरंगा राष्ट्रध्वज है, उस तिरंगे का जो उद्देश्य है उसको समझे।
हम्म।
जो तिरंगे का उद्देश्य है कि साहस, बल और एकता। आज एकता में ही पावर है।
हम्म।
आज आप देखिए कि अगर देश का 140 करोड़ आदमी एक दूसरे को सहयोग करके अगर आगे बढ़ाएं तो भारत विश्व में सबसे अव्वल स्थान पर होगा।
इसका पूरा जिस तरह से आपने बताया कि तिरंगे का जो महत्व है उसको समझाने के लिए आपने संगठन बनाया, लेकिन और क्या उद्देश्य है इस संगठन को बनाने का? मैं इससे एक आम नागरिक इससे क्यों जुड़े इस संगठन से?
सैल्यूट तिरंगा संगठन के राष्ट्रीय अध्यक्ष और फाउंडर श्री राजेश झा जी एवं राष्ट्र संगठन महामंत्री एवं पूर्व मंत्री उत्तराखंड सरकार श्री सचिदानंद पोखरियाल जी, जब इन लोगों ने संगठन बनाने की जब सोची तो हम लोग भी उसमें फाउंडर मेंबर रहे। तो जो संगठन बनाया वो उसका मोटिव यही था कि देश के अंदर जिस तरीके की समाज में जो बुराइयां चल रही है, अगर मैं आज बात करूं युवाओं की, तो युवाओं में जिस तरीके से देश में नशा फैल रहा है वो कहीं ना कहीं देश की प्रगति को रोक रहा है। आज देश में जिस तरीके से वृद्धाश्रम बनाए जा रहे हैं तो वो वृद्धाश्रम एक माँ बाप को अपने बच्चों से अलग करने के लिए कहीं ना कहीं ये गलत कार्य है। तो हमारा संगठन मानता है कि हम एक दूसरे के साथ एडजस्ट करके, एक दूसरे को सहयोग करके, एक दूसरे को द्वेष की भावना छोड़कर देश को कैसे आगे बढ़ाएं, इसलिए हमारा संगठन बना। और इस संगठन ने पूरे देश में ही नहीं अपितु 20 अन्य देशों में भी अपना संगठन मजबूत स्थिति से खड़ा है। और हमारा किसी तरह का कोई मोटिव नहीं है। हमारा मोटिव सिर्फ ये है कि जितने भी भारतीय नागरिक हैं, चाहे वो आज हमारे देश में हैं चाहे विदेश में, वो एक दूसरे के साथ जुड़ के एक दूसरे के सहारे आगे बढ़े, ना कि एक दूसरे की टांग खींचकर एक दूसरे को नीचे गिराएं।
हम्म, यानी कि तिरंगा, एक तरफ आप तिरंगे को बढ़ावा दे रहे हैं, तिरंगे का महत्व लोगों को समझा रहे हैं, दूसरी तरफ जो हमारे देश की संस्कृति है उसको भी संभालने का प्रयास, उसको भी संरक्षित करने का प्रयास आप लोग कर रहे हैं। किस तरह के कार्यक्रम संगठन के द्वारा किए जाते हैं और कब कब ये कार्यक्रम किए जाते हैं?
सैल्यूट तिरंगा संगठन जो है वो साल में 365 दिन देश और विदेश में कार्यक्रम करता है।
हम्म।
देखिए, 15 अगस्त चूंकि हमारा आज़ादी का दिवस था, वो हमारा 15 अगस्त का जो त्यौहार है वो मनाना बहुत महत्वपूर्ण है।
हम्म।
लेकिन 15 अगस्त और 26 जनवरी के बाद भी हमें तिरंगे का उद्देश्य को समझना होगा। जो तिरंगे का उद्देश्य है वो हर भारत के नागरिक के दिमाग में कैसे जाए, इसके लिए हमारा संगठन हर देश में, हर प्रदेश में, जिला लेवल पर छोटे बड़े कार्यक्रम करता है। आज आप देखें जिस तरीके से 1 अगस्त 2024 को जम्मू कश्मीर के अंदर जो तिरंगा यात्रा हुई, उस यात्रा में जम्मू कश्मीर के 10,000 से ऊपर कश्मीरी मुस्लिम भाई, कश्मीरी युवा, कश्मीरी महिलाएं, सब लोग उस यात्रा में शामिल हुए। आज से पहले कश्मीर के लोग, हम ये मानते हैं कि कश्मीर के लोग गलत नहीं हैं, लेकिन कुछ तुच्छ लोगों की वजह से, तुच्छ राजनीति करने वाले लोगों की सोच की वजह से वो लोग डाइवर्टेड थे। आज उन लोगों ने तिरंगा उठाया और इस तिरंगे का कार्यक्रम को पूरे विश्व ने देखा। जिस तरीके से चाइना और यूएसए हमारे सभी देशों पे, चाहे वो हमारा देश में भारत हो, बांग्लादेश हो, अफगानिस्तान हो, वो सभी देशों पे टारगेट करके बैठा है कि हम किस तरीके से इन देश को आपस में बांट दें।
हम्म। तो इस इसलिए आप ये संगठन बना करके इस तरह के कार्यक्रम करते हैं।
जी।
और क्या कुछ कार्यक्रम संगठन की तरफ से किए जाते हैं?
संगठन जैसा कि हमारे अभी हमने अपने देश में देखा है कि पर्यावरण के हालात कैसे हो रहे हैं, कि जम्मू कश्मीर जो हमारा सबसे ठंडा प्रदेश है, उस प्रदेश में भी टेम्परेचर 30 के ऊपर जा चुका है।
हम्म। हम्म।
तो ये हमारे लिए, हमारे भविष्य के लिए ये कहीं ना कहीं ग्लोबल लेवल पर ये खतरा है। जिस तरीके से पेड़ों की कटाई हो रही है ये हमारे लिए खतरा है। जिस तरीके से पहाड़ों को काट के रोड बनाए जा रहे हैं ये हमारे लिए खतरा है। लेकिन हमारा संगठन इस चीज़ को रोकने के लिए देश के अंदर दो करोड़ पेड़ लगाने की योजना बना चुका है। पहले भी अन्य जगहों पर वृक्षारोपण का कार्यक्रम कर रहा है। संगठन युवाओं को नशा मुक्ति से मुक्त करने के लिए, नशा से मुक्त करने के लिए संगठन नशा मुक्ति अभियान चलाता है। जिस तरीके से आज हम देख रहे हैं हरियाणा और पंजाब में नशे का कारोबार इतना फैला हुआ है। नशे का कारोबार भारतीय लोग नहीं चला रहे, नशे का कारोबार बाहर से, भारत से बाहर से आके कुछ लोग जो भारत को खराब करना चाहते हैं वो लोग नशे का कारोबार फैला रहे हैं। और नशे का कारोबार इस कदर हमारे युवा में फैल चुका है कि वो आज अपने माँ बाप को भूलने को भी तैयार है।
बिल्कुल सही कहा आपने, नशे का कारोबार जिस तरह से बढ़ रहा है उसको लेकर के भी आप, आपका जो संगठन है वो युवाओं को प्रेरित कर रहा है, नशा छुड़वाने का काम भी कर रहा है। लेकिन जैसा कि आपने बताया कि 11 करोड़ लोग करीब करीब आपके संगठन से जुड़े हुए हैं, विदेशों में भी आपके कार्यक्रम होते हैं, आपके साथ लोग जुड़े हुए हैं। तो 11 करोड़ लोगों तक इतने कम समय में, साल 2018 में आपने बताया कि ये संगठन बनाया गया, उसके बाद इतने कम समय में 11 करोड़ लोग कैसे आपने जोड़े और भारत में किस किस राज्य में आपके जो संगठन से जुड़े हुए लोग हैं और क्या काम वो करते हैं, किस तरह से आगे ये संगठन बढ़ रहा है?
जी जी। देखिए, हमारा संगठन 2018 में रजिस्टर्ड जरूर हुआ, लेकिन संगठन के राष्ट्रीय अध्यक्ष जी जो श्री राजेश झा जी हमारे राष्ट्रीय अध्यक्ष हैं और राष्ट्रीय संगठन महामंत्री सचिदानंद पोखरियाल जी हैं, उन लोगों ने जब ये संगठन रजिस्टर्ड भी नहीं हुआ उससे पहले देश भर से लोगों को जोड़ा और अपना उद्देश्य हर एक लोगों के, देखो आज हम देखते हैं कि कोई भी नेगेटिव कार्य अगर हम समाज में करते हैं तो वो जल्दी से हमारा समाज का कैच करता है, लेकिन आप अगर कुछ अच्छे कदम समाज में उठाते हैं तो उसको कैच करने में बहुत समय लग जाता है।
हम्म। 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 जी। हम्म।
तो जो हमारे संगठन के राष्ट्रीय अध्यक्ष हैं उन्होंने 24 घंटे 365 दिन इस तिरंगे को उद्देश्य को समझाने के लिए अपने जीवन का पूरा का पूरा जीवन इस चीज में लगा दिया।
हम्म।
और चूंकि मैं युवा मोर्चा का राष्ट्रीय अध्यक्ष हूं, जब मैंने ये जिम्मा उठाया तो देश के अंदर लाखों युवा इससे प्रभावित हुए और वो हमारे साथ जुड़े।
हम्म।
आज संगठन इतने कम समय में इसलिए पहुंच गया क्योंकि तिरंगा 140 करोड़ देशवासियों का है और तिरंगे से जुड़ना हर आदमी का पहला कर्तव्य बन रहा है। आज जिस तरीके से मैं मानता हूं कि जम्मू कश्मीर में जिस तरीके से यात्रा हुई, उस यात्रा में मैं प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी का, गृह मंत्री श्री अमित शाह जी का भी धन्यवाद करूंगा कि आज उन लोगों ने जिस तरीके से माहौल कश्मीर में बनाया 370 हटाने के बाद, तो उससे हमें कहीं ना कहीं ये साहस का एहसास हुआ कि हम लोग भी वहां जाकर, हम जैसे छोटे कार्यकर्ता भी वहां जाकर तिरंगा फहरा सकते हैं, जिसके लिए माननीय गृह मंत्री अमित शाह जी, माननीय गृह राज्य मंत्री नित्यानंद राय जी ने हमें वहां परमिशन दी उस यात्रा के लिए।
हम्म।
साथ के साथ जम्मू कश्मीर के जो राज्यपाल हैं मनोज सिन्हा जी, उन्होंने भी इस यात्रा को सपोर्ट किया, जो हमें सिक्योरिटी व्यवस्थाएं प्रोवाइड कराई।
हम्म। जी, तो आ, क्या आपका संगठन बीजेपी या अन्य ऐसे ही संगठन जो गैर राजनीतिक संगठन है या कोई भी इस तरह के संगठन जो आप ही की तरह काम कर रहे हैं, क्या उनसे भी जुड़ा हुआ है या आप अकेले अपने संगठन के साथ काम कर रहे हैं?
देखिए, हमारा संगठन जैसा कि मैंने बताया आपको, हमारा संगठन 28 प्रदेशों में खड़ा है।
हम्म।
13 प्रदेशों में, चाहे आज आप बात करें, आज बात करें दिल्ली में, उत्तराखंड में, महाराष्ट्र में, बंगाल में ब्लॉक लेवल तक जा चुका है।
हम्म।
बिहार, उत्तर प्रदेश में भी ब्लॉक लेवल तक जा चुका है। हरियाणा के अंदर भी हमारा संगठन अगले एक महीने में ब्लॉक लेवल तक खड़ा हो जाएगा। संगठन का मुख्य उद्देश्य जो है, वो मुख्य उद्देश्य ये सिर्फ संगठन का नहीं है, ये हमारे पूरे देशवासियों का उद्देश्य बनना चाहिए। इसके लिए संगठन अग्रसर है। जैसा कि आपने बताया कि इतने कम समय में लोग कैसे जुड़े, तो तिरंगे से जुड़ना हर कोई चाहता है, तिरंगे से जुड़ के चलना हर कोई चाहता है, तिरंगे का उद्देश्य हर कोई समझना चाहता है।
बिल्कुल। हम्म।
ये अलग बात है कि आज हम भारतवासी जिस तरीके से पैसों के पीछे भाग रहे हैं, तो आज आप देखो कि जो अफगानिस्तान में हुआ, जो बांग्लादेश में हुआ, तो वो पैसा कहाँ काम आया?
हम्म। हम्म।
भाई आज हमारे देश में अंबानी जी, अडानी जो प्रमुख बिजनेसमैन हैं हमारे देश के, वो लोग आज उन लोगों को भी मैं आग्रह करता हूं कि वो लोग देश के लिए, देखो खाना हमें रोटी है, हमारा एट the end यही है कि हमें जीना है और जीने के लिए हमें खाना रोटी है, तो जो हमें रोटी खाना है हम उस नाममात्र अपने पैसों को संरक्षित करें।
हम्म।
उसके अलावा हमें सब अपना पैसा राष्ट्रवाद के लिए लगाना चाहिए एक दूसरे के।
हम्म।
आज मैं मानता हूं कि अगर हरियाणा के अंदर कोई भी आदमी अगर पचास हजार करोड़ का मालिक है, लेकिन उसके गांव का हर एक आदमी भूखा रह रहा है, तो वो लोग उसी को नोच के खाएंगे। ये लोगों को समझना चाहिए। आज हमारे आपके पास चाहे दस हजार रुपए जेब में हो, लेकिन वो सबके पास होना चाहिए, ऐसा हमारा संगठन का सोच है।
संगठन की सोच जो आपने बताई उसमें साफ तौर पर देशभक्ति झलक रही है, संस्कृति को संरक्षक संरक्षित करने की बात आप कह रहे हैं, लेकिन यहाँ पर एक बात आती है कि फ़ायदा क्या हो रहा है, क्योंकि अपना घर चलाने के लिए भी आर्थिक ज़रूरतें होती हैं, सबकी अपने अपने घर की ज़रूरतें होती हैं। आप कह रहे हैं कि हम गैर राजनीतिक हैं, बिना किसी लाभ के ये इस तरह का काम कर रहे हैं, लेकिन आप अपना घर चलाने के लिए या जो लोग आपके संगठन से जुड़ रहे हैं उनको क्या लाभ हो रहा है, आपको क्या लाभ हो रहा है इस चीज़ से?
देखिए, हर चीज़ सिर्फ पैसों के मूल्यांकन से आंका नहीं जा सकता। लाभ आज ये हो रहा है कि घर घर में एक छोटा बच्चा भी राष्ट्रवाद की भावना को समझ रहा है।
हम्म।
इससे बड़ा लाभ हमारे भारतवासियों के लिए कुछ नहीं हो सकता। आज जो तिरंगे का उद्देश्य है, इसको आज हम आप सब समझ रहे हैं और इस पे हमारे संगठन से जुड़े हर लोग उस चीज़ पे चल रहे हैं। आज आप देखें, मैं आपको एक छोटा सा उदाहरण दूं कि मैं एक दिन असम की गलियों में हर घर तिरंगा अभियान का आयोजन कर रहा था। तो उस आयोजन में मैंने देखा कि जब मैंने एक घर में एक तिरंगा दिया तो वहां से एक आठ वर्ष का बच्चा निकलता है और वो मुझसे पूछता है कि अंकल ये क्या कपड़ा आप बांट रहे हो।
हम्म।
जब मैंने उस बच्चे को आधे घंटे में उस पूरे तिरंगे का उद्देश्य बताया और तिरंगे का बताया कि कब तिरंगे का आविष्कार हुआ, किसने तिरंगे का आविष्कार हुआ करा, कैसे हमारा तिरंगा जो है हमारे भारत का जो तिरंगा ये राष्ट्रध्वज बनाया गया, तो ये सब चीज़ें जब बताई कि आज का उस दिन का दिन है और आज का दिन है, पाँच साल हो गए, वो बच्चा अपने स्कूल में अपने समाज में जाता है, तिरंगा देता है और चीज़ों को बताता है और सेल्फी हमें भेजता है।
हम्म। हम्म।
तो इस तरीके का जब चीज़ें हमारी होती है, आज देखो कि भारत के इतिहास में भगत सिंह जैसे, राजगुरु जैसे, सुखदेव जी जैसे, ये लोग जब इन लोगों ने ठाना कि हमें देश के अंदर क्रांति लानी है, देश की सोच को बदलना है, देश को आज़ाद कराना है, तभी तो हमारा देश आज़ाद हुआ।
जी। हम्म।
अगर ये लोग नहीं ठानते तो शायद आज हम भी गुलामी की जंजीरों में बंधे रहते।
जी, तो इसीलिए आप आपका ये मकसद है कि हर देशवासी तिरंगे के बारे में जाने।
जी।
क्या ऐसी महत्वपूर्ण जानकारियाँ आप चाहते हैं जो हर देशवासी को पता हो तिरंगे के बारे में?
देखिए, जैसा कि आपको ज्ञात होगा कि तिरंगे का जो आविष्कार है पिंगली वेंकैया ने किया। 1916 में उन्होंने पहली बार तिरंगे के बारे में सोचा कि हमें एक राष्ट्रध्वज बनाना है। तो जब 1916 में उन्होंने सोचा तो उस टाइम हमारा जो झंडा है वो नौ रंगों का होता था, हमारा ध्वज नौ रंगों का होता था। उसके बाद 1930 में उन्होंने वो नौ रंगों का झंडा जो है वो भारत का राष्ट्रध्वज के रूप में पेशकश की उन्होंने। बाद में हमारे राष्ट्रध्वज में अमेंडमेंट हुआ, जो अमेंडमेंट महात्मा गांधी जी का द्वारा जो चरखा चलाया गया, उस चरखे की फोटो वो हमारे राष्ट्रध्वज के बीच में लगाई गई, तो वो भी हमारा प्रस्ताव पास नहीं हुआ। उसके बाद 22 जुलाई उन्नीस को जब हमारा तीन रंगों का तिरंगा बना, उसके अंदर अशोक चक्र को दिया गया, तो 22 जुलाई उन्नीस को हमारे तिरंगे का प्रस्ताव को पास किया गया। ये हमें समझना होगा। ये भारत के हर एक नागरिक को, चाहे वो भारत के अंदर रहते हो चाहे भारत से बाहर रहते हो, वो 140 करोड़ देशवासी हो चाहे बाहर से रहने वाले लोग हों, वो बाहर भारतीय नागरिक को ये चीज समझना होगा और खासकर हमारी आने वाली पीढ़ी को ये चीज पता होना अति आवश्यक है। उसके साथ साथ जिस तरीके से तिरंगे का उद्देश्य, जो कि मैं आपको बार बार बता रहा हूं, साहस, एकता और बल, हिंदू मुस्लिम सिख ईसाई हम सब भाई भाई, जिसने ने ये नारा दिया, क्या वो गलत नारा दिया? आज देश में जिस तरीके से सांप्रदायिक दंगे होते हैं वो हमारे देश की प्रगति में कहीं ना कहीं अटकलें लगाती है। तो मैं ये मानता हूं और हमारा संगठन ये मानता है कि हमारे देश का हर एक नागरिक, चाहे वो हमारा युवा पीढ़ी हो, चाहे हमारे बुजुर्ग हो, मैं बुजुर्गों से भी आपके चैनल के माध्यम से हाथ जोड़कर विनती करता हूं कि आप लोग आने वाली भविष्य को ये ज्ञान दें, ताकि हमारा देश विश्व में सबसे अच्छे पायदान पे हो, सबसे नंबर वन पायदान पे हो। मैं आपको बता दूं, आज हमारे देश में क्या नहीं है। आज हमारे देश में कश्मीर जैसी वादियां हैं जहां पूरा विश्व वहां विश्व विजिट करना चाहता है। आज हमारे देश के अंदर डॉक्टर, इंजीनियर सभी तो हमारे देश से हैं। आज आप नासा में जाके देखिए, हमारे देश से निकले हुए लोग नासा में हैं। आज आप गूगल में चले जाइए, हमारे देश से निकले हुए हमारे लोग हैं। तो भारतवर्ष का नागरिक पूरे देश में नहीं, पूरे विश्व में फैला हुआ है और पूरे विश्व को चलाने वाला अगर कोई है तो वो भारतीय नागरिक है।
जी, तो भारतीय नागरिक जिस तरह से पूरे विश्व में फैले हुए हैं, अपना झंडे का परचम फैला रहे हैं, उसी को आप बढ़ावा देना चाहते हैं, उसी के बारे में देशवासियों को जागरूक करना चाहते हैं।
जी,
आपने बताया कि विदेशों में भी आपका संगठन काम करता है, विदेशों में क्या सिर्फ भारतीयों को जोड़ा जाता है?
विदेशों में भारतीयों को जोड़ा जाता है क्योंकि हमारा पहला मोटिव भारतीयों को जोड़ना है। उसके बाद जिस दिन हम ये कार्य कर लेंगे, पूरे विश्व को एक साथ जोड़ने का कार्य हम करेंगे।
जी, और आर्थिक मदद कैसे मिलती है संगठन को?
देखिए, संगठन में हर तरीके के लोग जुड़े हुए हैं। हम सब लोग आज ये मानते हैं कि भारतवर्ष के अंदर कोई पाँच हजार रुपये कमा रहा है तो वो पाँच रुपये का एक झंडा खरीद सकता है।
हम्म।
तो ये जो मदद है वो मदद हमारे को किसी से नहीं मिल रही। इसमें मदद हम आपस में सब एक दूसरे के साथ खड़े होकर एक दूसरे के सहयोग से इन सभी कार्यक्रम, देश में होने वाले कार्यक्रम को हम लोग बढ़ावा देते हैं एक दूसरे के साथ खड़े होके।
हम्म।
और जो हमारे संगठन के राष्ट्रीय अध्यक्ष श्री राजेश झा जी हैं, मैं ये मानता हूं कि देश के अंदर अगर क्रांति में फिर कोई वीर पैदा होगा तो वो सैल्यूट तिरंगा संगठन के राष्ट्रीय अध्यक्ष श्री राजेश झा जी होंगे। सैल्यूट तिरंगा संगठन के राष्ट्रीय संगठन महामंत्री श्री सच्चिदानंद पोखरियाल होंगे। उन्होंने अपना पूरा जीवन तिरंगे के उद्देश्य के लिए लगा दिया। शायद भारत में बहुत कम ऐसे लोग हैं आज के डेट में जो इस तरीके के कार्यक्रम को बढ़ावा देते हैं।
जी नवीन जी, सैल्यूट तिरंगा संगठन के युवा मोर्चा से जुड़ने के लिए किस तरह से युवा आपसे जुड़ सकते हैं, उसके बारे में बताइए।
सैल्यूट तिरंगा संगठन से यू सैल्यूट तिरंगा युवा मोर्चा से जुड़ने के लिए जो हमारे देश के युवा हैं वो हमारे social media page Facebook, WhatsApp, Twitter पर जा सकते हैं।
हम्म। हम्म।
उसके साथ साथ अभी हम एक स्कैनर लॉन्च कर रहे हैं जिसको स्कैन करके वो वहाँ से अपने फॉर्म को भर के सैल्यूट तिरंगा संगठन से जुड़ सकते हैं, उनको मेंबरशिप आईडी यूज हो जाएगी।
हम्म।
उसके साथ साथ हमारा एक ऐप आ रहा है जिससे ईजिली कोई भी आदमी, चाहे वो अनपढ़ हो, वो भी उस संगठन से जुड़ सकता है। और संगठन गरीब अमीर, संगठन चाहे किसी भी जाति किसी भी धर्म के सभी लोगों को एक साथ जोड़ेगा। और मैं आपके चैनल के माध्यम से कह देता हूं कि आने वाले पांच वर्ष में भारत देश का हर एक नागरिक इस संगठन से जुड़ेगा, ऐसी मेरी मनोकामना है।
हम्म।
मैं ऐसी संगठन के लिए सोच रखता हूं।
बिल्कुल, आपने बताया कि इस संगठन से करीब 11 करोड़ लोग जुड़े हुए हैं। युवा मोर्चा की अगर मैं बात करूं तो युवा मोर्चा में कितने युवा आपके साथ जुड़े हुए हैं और किस तरह से प्रभावी तरीके से काम कर रहे हैं वो समाज में?
पूरे देश से युवा मोर्चा में लगभग लगभग डेढ़ करोड़ युवा हमारे संगठन से जुड़ चुके हैं।
हम्म।
और मुझे पूर्ण विश्वास है कि जैसा कि आज देख रहे हैं कि देश के अंदर 50 करोड़ युवाओं की जनसंख्या है, मेरे को पूर्ण विश्वास है कि अगले एक वर्षों में देश का हर एक युवा हमसे जुड़ेगा और एक दूसरे को सहयोग से।
हम्म।
आज हम एक चीज और देखते हैं कि जैसा बहुत जगह ये समस्याएं आती हैं कि वो उस राज्य का है, वो उस भाषाई क्षेत्र का है, ये समस्याएं कहीं ना कहीं ये संगठन खत्म करेगा।
हम्म।
और संगठन का ये उद्देश्य भी है कि हम आप कौमी बने, हम आप सिर्फ और सिर्फ अपनी जात, अपने धर्म, इन चीजों को कहीं ना कहीं अपने धर्म को हम रखें, क्योंकि हम हिंदू धर्म से बिलोंग करते हैं, कोई मुस्लिम धर्म से बिलोंग करता है, अपने धर्म अपने मजहब के लिए वो कार्य करें, लेकिन जब राष्ट्रवाद की बात आए तो सिर्फ और सिर्फ तिरंगे के लिए कार्य करें और किसी चीज के लिए नहीं, कौमी बनना चाहिए उन्हें।
हम्म। हम्म। बहुत अच्छी बात आपने कही है कि किसी भी धर्म का आदमी हो वो तिरंगा उठा सकता है, वंदे मातरम कह सकता है, भारत माता की जय कह सकता है। लेकिन कुछ लोगों को इससे आपत्ति होती है, कुछ लोगों को नाराज़गी होती है कि हम वंदे मातरम नहीं बोलेंगे, भारत माता की जय नहीं बोलेंगे। उनको किस तरह से कन्विंस आप करते हैं?
देखिए, भारत देश के अंदर जिसको रहना है उसे वंदे मातरम भी बोलना पड़ेगा, भारत माता की जय भी बोलना पड़ेगा और सारे जहां से अच्छा हिंदुस्तान भी गाना पड़ेगा, क्योंकि भारत सभी लोगों का है।
हम्म। हम्म।
जिनको ये नहीं बोलना, मैं उनसे हाथ जोड़कर विनती करता हूं कि वो लोग भारत देश को छोड़ के चले जाएं, क्योंकि हम भारत की बात कर रहे हैं। धर्म सबका अपना अपना है, अपने धर्मों के लिए कार्य करें, अपने अपने मजहब के लिए कार्य करें।
हम्म।
हिंदू मुस्लिम सिख ईसाई हम सब भाई भाई का जो ये नारा है, ये हमें समझना होगा। तिरंगे को हमें सम्मान देना होगा, तिरंगे की भावना को हमें समझना पड़ेगा।
जी चलिए, बहुत शुक्रिया हमारे साथ इस खास कार्यक्रम में जुड़ने के लिए। नवीन जी, आप सैल्यूट तिरंगा संगठन युवा मोर्चा के राष्ट्रीय अध्यक्ष हैं और आपने बताया कि किस तरह से तिरंगे के महत्व को समझाने का, तिरंगे के महत्व के बारे में लोगों को, देशवासियों को जागरूक करने का काम आप लोग कर रहे हैं। आपको ढेरों शुभकामनाएं। आप देश हित में ये काम कर रहे हैं और देश के लोगों को देशभक्ति के इस रास्ते पे आप लेकर के जा रहे हैं। बहुत बहुत शुक्रिया हमारे साथ जुड़ने के लिए और बाकी की तमाम खबरों के लिए आप देखते रहिए Haryana News. नमस्कार।